तो दोस्तों अब जब टोनी स्टाक अर्फ पे वापस आ गया है जैसा कि हमने प्रूफ देख लिए एवेंजस एंड गेम के फाइनल ट्रेलर में तो अब ये कुशन उठाए कि टोनी स्टाक का अगला सूपर सूट क्या होगा क्योंकि हमने मार्क 50 की ताकत देखी थी मार्क 50 एवेंजस इंप्निटी वर में तहल का मचा दिया था और तो और उसने थनौस का एक बून खून दिबाया था इसके बाद ये खबर आ रही थी कि प्रमोशनल आर्ट में हम लोगों को दिखाए दिया माक 85 आर्मर तो ये जो माक 85 आर्मर इसकी क्या का खूबी ये तो अभी लेकिन ये एक चीज से इंस्पायर उसकता है जो कि आरें मैं का बहुत बड़ा हतियार है तो क्या है वह चलिए जानते हैं तो दोस्तों जो लोग मार्वल कोमिक्स पढ़ते हैं और साती साथ जो मार्वल की एनिमेटेड सीरीज देखते हैं वह लोग जानते कि हावर्ट के अधिक सबसे बड़ी खोस थी एक ऐसा już जो कि energy को अब्सॉब करकर सकता था और उस रूबोट का नाम था Arsenal ऐसा super चैनल की मदद से जीते थे Arsenal ने सारे के सारे Infinity Stones की energy absorb कर ले थी और Thanos के हाथ से पूरा-पूरा Infinity Conflict निकाल दियाता है खेर यह तो बात रही Animated Series की जो लोग देखे होंगे लोग अच्छे जानते होंगे लेकिन अब बात कीजिए अगर Marvel Cinematic Universe की तो Marvel Cinematic Universe में ऐसा कुछ नहीं होगा क्योंकि अल्रीडी बहुत सारे Super Regents इंटर्डीउस हो चुके हैं तो Arsenal को आहने मोगे में इंटर्डीउस करना कोई नहीं बात नहीं रहेगी लेकिन असनल से इंस्पायर होके Tony Stark अपना Mark 85 डिजाइन ऐसा कर सकता है कि वो सारी के सारे Infinity Stones की energy को absorb पर सके एस कंबेर टू Mark 50 जो ऐसा नहीं कर सकता था दूसरा बड़ा कोशर ही आ रहे कि हमें Arsenal Robot Avengers Endgame में दिखाई देगा तो इसका आंसर है नहीं हमें Arsenal Robot Avengers Endgame में नहीं दिखाई देगा लेकिन इसका prototype हमें हावर्ड स्टार्क के थूर दिखाई दे सकता है क्योंकि हो सकता है हावर्ड स्टार्क की जो studies है एक बार टोनी स्टार्क को फिर हेल्प करें कुछ ऐसा दिजाइन करने में जिसकी मदद से वह आसनल जितना है पावर्फुल सूट बना ले जो कि थैनोस के इनर्जी को अबसर्ब करें वैसी दोस्तों हम लोग सब जानते कि टोनी स्टार्क जब कुछ यर्ढ एक सीथा निर्फ आसनल जैसे ल्जार्ट करने बीना सकता है वह तो वह तो अर्थ पर और उसके सामने बहुत सारे पर उसे सार्य पний और वह चाहे तो क्योंकि बहुत सारिë सुपर अर्प जैसे सार्डम, ब्रूवाइन में कि rocket ने पढ़ा ता कि उसे Thanos की जो energy beam है वो trace करनी आती है तो यह कुछ ना कुछ relate करते है कि उलोग कुछ ऐसा सोच रहे हैं design करने की जिससे Thanos का जो infinity stones के energy है उसको absorb करके उसको control किया जा सके रही बात Mark 85 Armor की तो Mark 85 Armor हमें को भी Avengers Endgame के promotional वीडियो में नहीं दिखा दिया यानि Mark 85 Armor quantum ring suit से भी बढ़कर है उसके पास कुछ ऐसी super strength है या कि super specialty features है जो की बहुत सादा भाली पढ़ सकता है Thanos की stones पे तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या Tony Stark का नया Armor Mark 85 Armor Arsenal Robots इंस्पायर होगा के नहीं होगा कमेंट करके मैं ज़रू बताएं और दोस्तों Comic Book Talks की तरफ से Avengers Endgame के Movie Tickets की Give Up में हो रहा है Give Up में पार्ट लेने के लिए सिब आपको इतना करना है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके अपने फिविरिट्स पर एरोस का नाम कमेंट करना है तो दोस्तों Avengers Endgame के Movie Tickets जीतने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Comic Book Talks को Thank You for Watching